नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel creative videos में। आज के वीडियो में हम अपने converter box के साथ में कुछ हैवी लोड चला के देखेंगे, जिसमें हमारा साढ़े छः सौ वाट का एयर ब्लोअर होगा और आठ सौ वाट की ड्रिल होगी, हैमर ड्रिल मशीन, और साढ़े आठ सौ वाट का एंगल ग्राइंडर भी चला के देखेंगे। और इसी वाले बूस्ट कन्वर्टर सॉरी इसी वाले dc converter box को हमने पिछले वीडियो में अपग्रेड किया था, चालीस वाट से लेके इसको दो सौ वाट तक अपग्रेड किया था, और उसमें मैंने आपको हैवी लोड चला के दिखाया था 200 वाट तक बल्ब। लेकिन इस वीडियो में हम इसको एक्सट्रीम लोड डाल के देखेंगे और देखेंगे कि किस प्रकार से ये रन कर पाता है लोड को या फिर तुरंत जल जाता है। और पहले ही बता दूं कि जो भी ब्रस्ट हमारे जो एसी अप्लाइंसेस होते हैं उससे वो अप्लाइंसेस हमारे बूस्ट इससे बोल रहा हूँ converter box से चल जाते हैं, क्योंकि ये converter box डीसी आउटपुट निकालता है और हमारे ब्लोअर वगैरह जो है वो एसी पे चलते हैं। तो अभी देख सकते हैं ब्लोअर हमारा रन कर रहा है। इसकी इसकी स्पीड अब उतनी नहीं मान सकते जितनी एसी पे चल रही है, क्योंकि ये 200 वाट का ही हमने अपग्रेड किया था और इस पर हमने लोड डाल दिया साढ़े छः सौ वाट का, लेकिन फिर भी ये चलाना मतलब इसको चला पा रहा है, थोड़ा बहुत इसका लोड मैनेज कर पा रहा है। आप मान सकते हैं अराउंड 180 190 वोल्टेज पे अच्छी आपकी आउटपुट आती है ब्लोअर से, एयर थ्रो, उतना एयर थ्रो इसमें आ रहा है। और इसमें बाकी ट्रांसफार्मर तो इसका हीट नहीं हो रहा है, लेकिन इसके जो मॉसफेट है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो रहे थे, क्योंकि ये मॉसफेट 200 वाट के लिए रेटिंग के लिए थे, जो हमने genuine I R F Z forty four N डाले थे। और मैंने आपको बताया था अगर मैं इसके साथ में मॉसफेट यूज में लेता हूँ ढाई सौ वाट वाले, जो मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाए थे, तो उसके साथ में इजीली इसको रन कर देगा, क्योंकि इसका ट्रांसफार्मर तो हैंडल कर सकता है 500 से 600 वाट, लेकिन इसके इसके मॉसफेट नहीं कर पाएंगे। तो अभी एयर ब्लोअर तो हमारा चल चुका है साढ़े छः सौ वाट का। और फिर से बता दे रहा हूँ, जिस भी एसी अप्लाइंसेस में जो भी हमारा टूल्स होते हैं उनमें अगर ब्रश्ड या फिर जो फील्ड कॉइल और ब्रश्ड होता है, साथ में जो ब्रश्ड मोटर होती है, तो वो डीसी और एसी लोड दोनों पे चल जाती है। और जो जो हमारा एंगल ग्राइंडर उसमें भी ब्रश्ड है और फील्ड कॉइल वगैरह भी है, और यही सेम मैकेनिज्म हमारा जो है इसके साथ में है, हमारा हैमर ड्रिल के साथ में, इसलिए हमारा डीसी लोड पे डीसी कन्वर्टर पे भी चल जा रही है। वरना बाकी जैसे भी सीलिंग फैन वगैरह होते हैं वो आपके converter box पे कभी भी नहीं चलेंगे, आपका सीलिंग फैन जल जाए जल जाएगा या आपका converter box जल जाएगा। और अभी देख सकते हैं मैंने इसके साथ में एंगल ग्राइंडर कनेक्ट कर लिया है, और ये वाला एंगल ग्राइंडर भी इसके साथ में चल रहा है। उतनी ज़्यादा स्पीड नहीं है क्योंकि ये आठ साढ़े आठ सौ वाट का है और अराउंड फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट इसकी स्पीड मान सकते हो। लेकिन हमारा जो AC converter DC converter box है उसकी मॉसफेट बहुत ज़्यादा हीट हो रही है, क्योंकि आप कितना ही लोड डाल लोगे, चार दो सौ वाट का जो मॉसफेट है उस पर आप अगर कंटिन्यू आठ सौ वाट चलाओगे तो वो बहुत ज़्यादा उसको हीटिंग इशू करेगा, और अगर कंटिन्यू चलाऊंगा तो ये मॉसफेट भी जल जाएंगे। और मेरे केस में बूस्ट जो हमारा converter box है इसमें कोई ओवरलोड प्रोटेक्शन सिस्टम नहीं दिया गया है। अगर आपके पास बूस्ट कन्वर्टर हो या फिर सॉरी बूस्ट कन्वर्टर बोल रहा हूँ, converter box हो, उसमें ओवरलोड प्रोटेक्शन होगा तो ये लोड आपका नहीं उठा पाएगा। इसमें अभी देख सकते हैं जो हीट सिंक है वो काफ़ी छोटी है मॉसफेट के साथ में, और मॉसफेट भी हमारे 200 वाट रेटिंग के हिसाब से है, तो इसलिए मॉसफेट बहुत ज़्यादा गर्म हो रहे हैं, मतलब इसको छू भी नहीं पा रहा। लेकिन ट्रांसफार्मर इस टाइम बिल्कुल भी हीट नहीं हो रहा है। और पिछली बार हमने इसको अपग्रेड करने से पहले जब लोड डाल के चेक करा था तो इसका ट्रांसफार्मर बहुत ज़्यादा हीट हो रहा था, क्योंकि इसकी वाइंडिंग एक तो एल्यूमिनियम में थी और दूसरी बहुत कम गेज के वायर से थी। इसमें मैंने लगभग समथिंग 25 नंबर के वायर से इसकी वाइंडिंग की। अगर आपको इसका कन्वर्जन वाला वीडियो देखना है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाके देख सकते हैं।
अभी इसके साथ में देख सकते हैं हमारे पास जो है हमारी हैमर ड्रिल है, इसको चला रहा हूँ और ये 800 वाट की हैमर ड्रिल है। जितने भी लोड है वो हमारे 600 वाट से ऊपर ही है और converter box की लिमिट हमारे 200 वाट है। ये पीक वाटेज 400 वाट तक हैंडल कर लेता है, क्योंकि जो I R F Z forty four N है वो पीक वाटेज जो उसकी है वो अराउंड 400 वाट है। लेकिन फिर भी हम इसको एक्सट्रीम ओवरलोड कर रहे हैं और फिर भी ये चलाने मतलब इसको मैनेज कर पा रहा है, चला पा रहा है कुछ हद तक। पूरी स्पीड आपको नहीं मिल सकती है क्योंकि ऑब्वियस सी बात है इतनी इसकी पावर नहीं है, फिर भी ये इसको रन कर पा रहा है। और हमने पिछले वीडियो में देखा था जो हमारा 200 वाट का इन्वर्टर था उसके साथ में सेम अप्लायंसेस चला के, तो उसमें हमारा इन्वर्टर जो कन्वर्टर सॉरी इन्वर्टर है वो ओवरलोड दिखा के अप्लायंसेस को पूरी स्पीड से रन तो कर पा रहा था हमारे एंगल ग्राइंडर को छोड़ के, लेकिन वो बार बार कट ऑफ कट ऑफ कर रहा था, उसको पता चल रहा था मतलब उसकी मैक्सिमम जो 400 वाट पीक वाटेज रेटिंग है उससे ऊपर जा रहा था, तो ये दो सेकंड चला के फिर बंद कर दे रहा था, मतलब बंद चालू बंद चालू हो रहा था। लेकिन हमारे केस में यहाँ पर converter box में कोई प्रोटेक्शन सिस्टम नहीं दिया गया है और इसलिए ये ओवरलोड पे चल रहा है और ज़्यादा देर चलाएंगे तो इसका मॉसफेट वगैरह उड़ जाएंगे। और आगे एक वीडियो इसी पे बनाऊंगा, मतलब ये converter box है जिस प्रकार से मतलब ये काम करता है, डीसी टू dc converter है 220 वोल्टेज। इस प्रकार का converter box का जो सर्किट है वो पूरा मैं खुद डिज़ाइन करके अपने जो जीरो पीसीबी है उस पर डिज़ाइन करके नया सर्किट, मतलब इसमें बहुत ज़्यादा कमियां हैं और इसके टर्म्स भी मेरे हिसाब से पूरे नहीं दिए गए हैं, इसकी वोल्टेज जो है बिल्कुल भी स्टेबल नहीं है। तो मैं पूरा स्टेबल वोल्टेज के साथ में आपको एक converter box बना के दिखाऊंगा, या फिर बोल सकते हैं PCB DC to DC converter या डीसी टू dc inverter बोल सकते हैं, वो बना के दिखाऊंगा, जिसमें कि ये पूरा लोड चला पाए हमारा 400 से 500 वाट तक मैक्सिमम जो इसकी वाटेज हो, देख सकते हैं इस प्रकार से। और हमने इसका अपग्रेड का वीडियो भी डाला था, अगर आपने वो नहीं देखा तो मेरे यूट्यूब चैनल पर जाके देख सकते हो। आप अपने कम वाटेज के बूस्ट को इसको converter box को थोड़ी सी ज़्यादा पावर का बना सकते हो और थोड़ी ज़्यादा इस पर लोड चला सकते हो, ठीक है। अभी देख सकते हैं ये हमारा इन्वर्टर है और इसका सब्सटीट्यूट बता रहा हूँ। ये इन्वर्टर अगर converter box लेने जा रहे हो तो मैं रिकमेंड करूँगा पाँच सौ रुपये उसके देने के बजाय आप सात सौ रुपये में प्रॉपर इन्वर्टर लो। इससे आप इंडक्शन फैन भी चला पाओगे, सीलिंग फैन भी चला पाओगे और ये 200 वाट तक कंटिन्यू लोड चला सकता है। मैंने इस वाले हेलोजन बल्ब के साथ में चेक किया था, तो इसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, आप वहाँ से जाके खरीद सकते हो। बाकी converter box खरीदने से बचो।